Hello people, today I want to talk about the instruction register. Okay, that is a part of the block diagram of 8085 microprocessor. हम लोग इसके पहले जो बात कर रहे थे, लास्ट फ्लैग रजिस्टर बात किए हुए हैं, है ना, स्पेशल पर्पस रजिस्टर में। ओके, तो हम लोग अभी स्पेशल पर्पस रजिस्टर का ही पार्ट कर रहे हैं। तो जब स्पेशल पर्पस रजिस्टर बात कर रहे हैं तो इसमें हमारा जो एक instruction Register है, फिर हमारा जो है instruction decoder and machine cycle encoder है। तो एक एक करके हम लोग इसको बात करेंगे। तो हम लोग instruction Register बात करते हैं। instruction Register सबसे पहले क्या है भाई, ये भी हमारा क्या है, स्पेशल पर्पस रजिस्टर है। स्पेशल पर्पस यानी कि इसको कोई स्पेशल काम के लिए यूज़ करते हैं। कौन सा काम हम लोग ये देखेंगे, है ना। फर्स्ट सेकेंड क्या हो गया, it is not user defined register, यानी कि ये हम लोग के लिए नहीं है। ओके, कौन, यानी कि इस रजिस्टर को इंटरनली Microprocessor ही यूज़ करेगा। Okay, that is not available for the user, है ना। नाउ अब यहाँ पे नाम क्या है, instruction Register, यानी कि इंस्ट्रक्शन के लिए यहाँ पे रजिस्टर का यूज हो रहा है। तो इंस्ट्रक्शन का यूज हो रहा है मतलब क्या, इंस्ट्रक्शन के लिए रजिस्टर का यूज हो रहा है मतलब क्या है यहाँ पे, यानी कि हम लोग बात कर सकते हैं जब कोई भी इंस्ट्रक्शन, मैंने लास्ट क्लास में बात किया था इंस्ट्रक्शन के बारे में। इंस्ट्रक्शन यानी कि जिसके अकॉर्डिंग हम लोग काम करें, जैसे हम लोग इंस्ट्रक्शन देते हैं, ओके, कि कोई भी वर्क जो है बिना इंस्ट्रक्शन का काम नहीं होता है, चाहे कोई भी काम हो, पढ़ाई का काम, बर्तन धोने का काम, खाना बनाने का काम, पेंटिंग का काम, डेंटिंग का काम, कोई भी हो, इसको इसी इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग करना है। That is step by step process. Okay, तो इंस्ट्रक्शन में ऑलवेज जो है, मैंने क्या कहा कि इंस्ट्रक्शन जो है उसको हम लोग दो पार्ट में बांटते हैं, op code plus operand. Okay, instruction जिस कोड के तहत ऑपरेशन करता है that is op code, और जिस पे ऑपरेशन होता है that is operand. Okay, जिसको आगे हम लोग डिटेल बात करेंगे। तो हम लोग ने क्या बात किया कि जो भी फाइनल रिजल्ट होता है, ओके, जब हम लोग इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करते हैं, जब हम लोग इंस्ट्रक्शन को परफॉर्म करते हैं, रन करते हैं, जैसे ऐड हो गया, सब हो गया, INR हो गया, एक्स एस टी एल हो गया, ओके, एल डी ए हो गया, जितने सारे इंस्ट्रक्शन हैं, अगर उस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करवाया जाता है तब उस कंडीशन में जो भी फाइनल रिजल्ट है, that final result is stored in the instruction register. Okay, तो जो भी मतलब एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करवाए, तो उसके बाद जो भी रिजल्ट होगा, इसको हम लोग डिटेल करेंगे इंस्ट्रक्शन में। मैंने पहले ही कहा कि जो भी रिजल्ट होगा वो रिजल्ट को हम लोग कहाँ स्टोर करेंगे, instruction Register पे। ओके, यानी कि हम लोग कहने क्या जा रहे हैं कि इट विल प्रोवाइड इंस्ट्रक्शन जिस कोड के तहत ऑपरेट हो रहा है, यानी कि ऑप कोड, यानी कि instruction Register में क्या स्टोर है, फाइनल रिजल्ट। तो फाइनल रिजल्ट यानी कि it will provide the op code of present instruction which is being executed. यानी कि जो इंस्ट्रक्शन मान लेते हैं कोई भी इंस्ट्रक्शन हो हमारा, ऐड हो, सब हो, ओके, मूव हो, ओके, एल डी ए हो, कोई भी इंस्ट्रक्शन हो, तो हर इंस्ट्रक्शन का अपना अपना कोड है और जिस कोड के तहत हम लोग ऑपरेशन करते हैं that is called op code. तो वही ऑप कोड जो है वो जहाँ स्टोर होता है वो हमारा कहलाता है instruction Register. यानी कि इंस्ट्रक्शन के ऑप कोड को स्टोर करने के लिए जिस रजिस्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं that is called instruction register. कौन सा इंस्ट्रक्शन? वो इंस्ट्रक्शन जो प्रेजेंट में एग्जीक्यूट हो रहा है। ऑफकोर्स जब हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे तो उसमें बहुत सारे इंस्ट्रक्शन होंगे, है ना। जैसे मान लेते हैं यहाँ से हमको, हम लोग को गांधी मैदान जाना है, तो चलो भाई यहाँ से निकले, फिर लेफ्ट, फिर राइट, फिर लेफ्ट, फिर राइट, फिर पाँच किलोमीटर सीधे, फिर दो किलोमीटर लेफ्ट। तो ये इंस्ट्रक्शन स्टेप बाय स्टेप है। तो उसी तरह हम लोग जब एक प्रोग्रामिंग करते हैं या कुछ भी लोग फंक्शन करते हैं तो वहाँ पर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है। Okay, that is called instruction. तो वहाँ पे उस प्रोसेस को यहाँ पे कवर करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट कोड्स हैं, वही कोड्स पे हम लोग बात करते हैं, that is called op code, operation code, है ना। तो ऑपरेशन कोड, तो हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं <clears throat> from the another point of view, दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से कि instruction is stored in the instruction register. Okay, कौन सा? After fetched by the processor, यानी कि Microprocessor जिस इंस्ट्रक्शन को फेच करना चाह रहा है, देना चाह रहा है, जिसके अकॉर्डिंग जो है प्रोग्राम अब परफॉर्म करेगा नेक्स्ट स्टेप, ओके, उस इंस्ट्रक्शन को हम लोग कहाँ स्टोर कर रहे हैं? instruction Register में। यानी कि अगर हम लोग और डीप में बात करें तो जिस इंस्ट्रक्शन को हम लोग प्रेजेंटली एग्जीक्यूट कर रहे हैं उस इंस्ट्रक्शन के ऑप कोड को हम लोग कहाँ स्टोर कर रहे हैं? instruction Register में, है ना। तो यह स्पेशल पर्पस रजिस्टर हो गया। ऑफकोर्स सिर्फ इंस्ट्रक्शन के लिए तो special purpose, that is not user defined register, क्योंकि Microprocessor ही फेच कर रहा है और उसको पता है कि instruction Register में कौन, कौन सा इंस्ट्रक्शन जो वो देने वाला है। ओके, तो हम लोग यहाँ पे ये instruction Register हम लोग बात कर लिए, है ना। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है? Instruction decoder and machine cycle encoder, है ना। जस्ट सी, तो मैंने क्या कहा कि instruction Register में वो इंस्ट्रक्शन का ऑप कोड स्टोर है जो प्रेजेंटली एग्जीक्यूट हो रहा है, यानी कि प्रोग्राम में जो जो इंस्ट्रक्शन हम लोग यूज़ करेंगे, ओके, जो एग्जीक्यूट होने वाला है वो सारा इंस्ट्रक्शन का ऑप कोड या इंस्ट्रक्शन कहाँ स्टोर हो रहा है, instruction Register में। तो उसके बाद ये इसी का फंक्शन होता है, instruction decoder and machine cycle encoder, यानी कि इंस्ट्रक्शन को डीकोड करने वाला। इंस्ट्रक्शन का ऑप कोड कहाँ स्टोर है, instruction Register में। तो ऑप कोड यानी कि मान लेते हैं जैसे यहाँ पे इसका मान लेते हैं सेवन ई एच है, हेक्साडेसिमल में ही हम लोग ऑप कोड को दिखाते हैं। <clears throat> और हर इंस्ट्रक्शन का अपना अपना ऑप कोड है, ऐसा नहीं है कि दो इंस्ट्रक्शन का एक ऑप कोड हो सकता है। ओके, हर इंस्ट्रक्शन का अपना अपना ऑप कोड है। ओके, जो इंटेल कंपनी के द्वारा बनाया गया है, integrated electronics company, I N T for integrated, E L for electronics, है ना। तो इंटेल कंपनी के द्वारा बनाया गया है। तो अब ये जो कोड है यहाँ पे डाला हुआ है, है ना, तो इसको ये क्या करता है इंस्ट्रक्शन डिकोडर, उसको डीकोड करता है, यानी कि उस, उस कोड को डिकोड किया, यानी कि अब डिकोड करने के बाद पता चल जाएगा कि अगर ये मूव इंस्ट्रक्शन का हुआ सपोज, ओके, तो ये मूव यानी कि ये डेटा को मूव करवाने के लिए यूज हो रहा है। अगर ये ऐड इंस्ट्रक्शन का ऑप कोड है, ओके, यानी कि ये दो डेटा को ऐड करने के लिए कह रहा है, है ना। तो यहाँ पे instruction decoder that is use to perform the very very important operation. It is used to decode the instruction. Okay, instruction को डिकोड करने के लिए यूज किया जाता है। ओके, कौन से इंस्ट्रक्शन को? जो इंस्ट्रक्शन हमारा instruction Register में स्टोर है, सभी इंस्ट्रक्शन को नहीं। और instruction Register में कौन सा इंस्ट्रक्शन स्टोर है? वो इंस्ट्रक्शन जो प्रेजेंटली एग्जीक्यूट होने वाला है। Got it? यानी कि एक प्रोग्राम में जब कोई भी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होता है तो वो इंस्ट्रक्शन कहाँ भेजा जाता है? सबसे पहले उसके ऑप कोड को instruction Register में भेजा जाता है एक सीक्वेंस में। अभी मान लेते हैं ये सारा मान लेते हैं इंस्ट्रक्शन को जाना है तो पहले ये इंस्ट्रक्शन गया तो इसका ऑप कोड फिर सीक्वेंस में जाएगा कि ये जाएगा कि ये, अगर ये जाएगा तो इसका ऑप कोड जाएगा, अगर ये जाएगा तो इसका ऑप कोड जाएगा, तो एक सीक्वेंस में जाता है, है ना। तो ये क्या कर रहा है, it is use to decode the instruction, okay, which is stored in instruction register. And उसके बाद क्या करता है, मेक्स ए सीक्वेंस, एक सीक्वेंस बनाता है, makes a sequence of steps for the program. Okay, मान लेते हैं कि ये हमारा जो है सीक्वेंस बनाने के लिए वहाँ पे स्टोर होना है पहला, दूसरा, तीसरा, सपोज ऐसे रैंडमली हम लोग ले रहे हैं। ओके, तो पहले इसका ऑप कोड जाएगा, फिर इसका ऑप कोड जाएगा, फिर इसका ऑप कोड जाएगा, फिर इसका ऑप कोड जाएगा। तो ये इंस्ट्रक्शन डिकोडर क्या करता है, डिकोड करके सारे का एक सीक्वेंस बनाता है। Okay, third number, fourth number, like that. Okay, sequence बनाता है। ओके, कौन बना रहा है? Instruction decoder.
इसके साथ और क्या है, और मशीन साइकिल इंकोडर, तो इसका डुअल फंक्शन है। पहला इंस्ट्रक्शन को डिकोड करना, कहाँ, जो instruction Register में स्टोर्ड है, ओके, उसको डिकोड करके उसको एक सीक्वेंस बनाएगा एक प्रोग्राम के लिए, और उसी सीक्वेंस के तहत क्या होगा, इंस्ट्रक्शन बार बार आएगा। अब दूसरा क्या करेगा कि ये क्या करता है, machine cycle encoder. Okay, machine cycle यानी कि क्लॉक साइकिल, ओके, जिसको आप आगे जाके देखेंगे, आप don't worry. Okay, तो ये क्या करता है, it provides the corresponding machine cycle, this one, okay, 0 और 1, है ना। It provide the corresponding machine cycle. Okay, machine cycle को हम लोग देखेंगे डिटेल में। इनकोडर यानी कि एक कोड के तहत, ओके, एक कोड के तहत मशीन साइकिल ये प्रोवाइड करता है और उसी के अकॉर्डिंग जो है हम लोग को पता चलता है कि उसमें कितना समय लगने वाला है। ओके, तो ये हो गया हमारा क्या, instruction decoder and machine cycle encoder. Next topic जो भी हम लोग देखेंगे वो है stack Pointer. जस्ट सी इसको रब करते हैं, stack Pointer. Stack Pointer के बारे में हम लोग सबसे पहले हम लोग बात करें, ऑफ कोर्स ये भी स्पेशल पर्पस रजिस्टर है, है ना, बट ये 16 बिट स्पेशल पर्पस रजिस्टर है, याद रखेंगे। <clears throat> अभी तक हम लोग जो भी बात कर रहे थे 8 बिट बात कर रहे थे, जनरल पर्पस में रजिस्टर पेयर बना के हम लोग 16 बिट बात किए, है ना। उसके बाद ये यूजर डिफाइंड रजिस्टर है, यानी कि इस रजिस्टर को हम लोग अपने तरह से अपने ढंग से डिफाइन कर सकते हैं। ओके, कि कौन से रजिस्टर को हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। अब हम लोग stack Pointer यानी कि स्टैक को पॉइंट आउट करने वाला, तो स्टैक को पॉइंट आउट करने वाला, तो स्टैक है क्या? ओके, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं स्टैक है क्या। ओके, तो स्टैक का हम लोग डिफाइन करना चाहें, then stack is a sequence of memory location. ये एक मेमोरी लोकेशन है, ओके, एक सीक्वेंस है, sequence of memory location set aside by the programmer और user. <clears throat> It is a set, it is a sequence of memory location, okay, memory location set by the user और प्रोग्रामर। क्यों? Just to store the contents, है ना, contents of the accumulator. Of course जो भी ऑपरेशन हो रहा है तो उसका ऑपरेशन के बाद कहाँ स्टोर हो रहा है, एक्यूमुलेटर में। ओके, तो एक्यूमुलेटर का जो कंटेंट्स है उसके लिए जो हम लोग मेमोरी यूज़ करेंगे वो मेमोरी हमारा यही सीक्वेंस बना हुआ है।
ओके, तो मैंने क्या कहा, stack is a sequence of memory location set aside by the programmer और यूजर। तो यूजर के द्वारा जो है सेट किया गया है और ये एक सीक्वेंस है मेमोरी लोकेशन का। मेमोरी लोकेशन यानी कि एड्रेस है, ये एड्रेस का एक सीक्वेंस है। ओके, मेमोरी लोकेशन का एक सीक्वेंस है जो यूजर और प्रोग्रामर के द्वारा सेट किया गया है। क्यों? Just to store the contents of accumulator, accumulator के कंटेंट को, फ्लैग के कंटेंट को, program Counter के कंटेंट्स को, और अगर कुछ स्पेशल पर्पस रजिस्टर हुए तो उसके भी कंटेंट्स को स्टोर करने के लिए एक मेमोरी लोकेशन का सीक्वेंस बनाया गया। ओके, मेमोरी लोकेशन का सीक्वेंस बनाया गया, उसी को हम लोग क्या कर रहे हैं, स्टैक। बट ये कब? During the execution of any program, ऐसे नहीं कि हमेशा के लिए बना दिया। This is the temporary house, this is the temporary memory location, this is not the permanent house. Okay, जैसे हम लोग परमानेंट घर में रह रहे हैं, लेकिन हम लोग जब कहीं भी बाहर जाते हैं तब वो होटल जो है हमारा प्रेजेंट उस जगह का एड्रेस होता है। ओके, जो वहाँ का ऑनर डिसाइड करता है कि यहाँ पे ये घर में कौन, ये घर में कौन, ये घर में कौन, वो कैसे रहेगा। तो यहाँ पे भी जो हम लोग बात कर रहे हैं, stack is a sequence of memory location set by the programmer just to store the contents of accumulator, flag register, program counter, जो हम लोग आगे देखेंगे, don't worry. Okay, some special purpose register during the execution of the given program. जो भी दिया हुआ प्रोग्राम है उसी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मेमोरी लोकेशन का एक सीक्वेंस बनाते हैं, उसी को हम लोग क्या कर रहे हैं, स्टैक, यानी कि अलमीरा बोल दो सिंपल, कि पहले ये अलमीरा खुलेगा, फिर ये, फिर ये, फिर ये। ओके, अलमीरा में सब रखा हुआ है, बट ये एक सीक्वेंस बनाया हुआ है कि इसी सीक्वेंस में ये काम करेगा, तो किस सीक्वेंस में काम करेगा। ओके, तो उसका हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पे स्टैक यानी कि हम लोग बोल सकते हैं कि जो मेमोरी का पोर्शन है, any portion of the memory, okay, memory के पोर्शन को यूज़ करेंगे ना भाई मेमोरी लोकेशन के लिए। जब मेमोरी लोकेशन है तो हम लोग मेमोरी को लोकेट कर रहे हैं। ओके, तो मेमोरी को लोकेट कर रहे हैं तो मेमोरी का सीक्वेंस बना रहे हैं, तो हम लोग बोल सकते हैं any portion of the memory is considered as a stack. Memory के कोई भी पोर्शन को, उसको हम लोग क्या कंसीडर कर रहे हैं, स्टैक, यानी कि हम लोग स्टैक, तो ये स्टैक हो गया। अब स्टैक को पॉइंट आउट करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, एड्रेस इस्तेमाल कर रहे हैं। ओके, तो हम लोग बोल सकते हैं फाइनली स्टैक क्या है, एक एरिया है। Stack is an area, is an area of memory. Okay, memory का एक एरिया है which is used to hold the data, which is used to hold the data that will be retrieved soon. Okay, retrieved.
Retrieved यानी कि recover, this okay, retrieved soon, यानी कि हम लोग क्या बोल सकते हैं कि स्टैक जो है that is the sequence of memory location, okay, set aside by the programmer just to store the contents of accumulator, flag, a special type of register, program counter during the execution of program. उसके बाद हम लोगों ने क्या कहा, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं stack is a sequence of memory location. हम लोग क्या कर सकते हैं, any portion of the memory is called stack. Okay, उसके हम लोग क्या बोल सकते हैं, stack is an area, area, okay, area of the memory, क्यों, which is used to hold the data, which is used to hold the data which will be retrieved soon, जिसको जल्दी से जल्दी रिकवर करना है, जिसको जल्दी से जल्दी यूज करना है, recover. Okay, that is called a stack. Okay, अब ये स्टैक जो है ये याद रखेंगे, stack works on the principle of LIFO, this one, last in first out, LIFO. First लिखेंगे अगर वर्ड में तो पता चल जाएगा आपको, first out, it works on the principle of LIFO, है ना। अब ये लास्ट इन फर्स्ट आउट है क्या, लास्ट इन, ये last, last in first out. Okay, अब देखेंगे बहुत सारे कंपनी में नीचे से हम लोग सामान रखते जा रहे हैं, फिर धीरे जा रहा है, फिर दूसरे जगह जा रहा है, ऐसे बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। This is the sequence. Okay, जिससे हम लोग ने क्या किया भाई, सबसे पहले 8001 को प्लेस किया, this is the address, temporary address. तो ये कहाँ जाएगा, ये यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, यहाँ आ गया 8001। ओके, ऐसा बहुत सारा सारा होगा, तो बहुत सारे को हम लोग डॉटेड दिखाते हैं। फिर 802 प्लेस करेंगे तो ये कहाँ जाएगा, यहाँ, फिर 8003, फिर 4 5 6, उसी तरह जो है 7 8 9 यहाँ पे आ गया, 8009, फिर 800A, नहीं 800B, लाइक that. ये सारा हेक्साडेसिमल में होगा। तो लास्ट इन फर्स्ट आउट, यानी कि हम लोग इधर से इनपुट देंगे और इधर से ये निकलेगा, फर्स्ट आउट सीक्वेंस हम लोग बना रहे हैं। ओके, पहले इस एड्रेस पे वर्क करेगा, फिर इस एड्रेस पे वर्क करेगा, फिर इस एड्रेस पे वर्क करेगा, फिर इस एड्रेस पे वर्क करेगा। ओके, यही है हमारा principle last in first out. Don't worry, हम लोग इसको आगे देखेंगे डिटेल में। तो ये हो गया stack works on the principle of last in first out, है ना। Now see, ओके, तो अब हम लोग यहाँ पे स्टैक का जो ऑपरेशन स्पीड है, ओके, जिसको हम लोग बना रहे हैं, एक सीक्वेंस बना रहे हैं मेमोरी लोकेशन का, उसका ऑपरेशन स्पीड जो होता है मेमोरी के नॉर्मल ऑपरेशन से ज़्यादा होता है, याद रखेंगे, है ना, ऑपरेशन स्पीड। ओके, साथ साथ stack saves the content of, saves the content of those register, okay, which are needed in the further steps of program. यानी कि प्रोग्राम के फर-, जैसे हम लोग पांच स्टेप यहाँ दिखाए थे, मान लेते हैं move, M V I, add, okay, S T A, ये हम लोग स्टेप दिखा रहे हैं। ओके, अब ये स्टेप दिखा रहे हैं तो हम लोग ने यहाँ पे क्या बोला कि प्रोग्राम के फर्दर स्टेप्स में पहला स्टेप में ये चला गया तो दूसरे स्टेप में ये जाएगा, है ना, तो दूसरे स्टेप में ये जाएगा, तो सिर्फ अब दूसरे स्टेप, स्टेप में जाएगा तो ये हमारा इस इंस्ट्रक्शन का जो भी ऑप कोड होगा वो ऑप कोड तो instruction Register में रखा हुआ है। तो ये कह क्या रहा है, it saves the content of those register, यानी कि instruction Register. ओके, रजिस्टर के उस कंटेंट को सेव करता है, ओके, which are needed, इसके बाद इसका नीड होगा which are needed in the further steps of the program. अब ये हो गया, उसके बाद किसको सेव करेगा, इसको सेव करेगा, फिर इसको सेव करेगा। इसी प्रिंसिपल पे इसी तरह से हम लोग स्टैक के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, वर्क करते हैं। अब इसी स्टैक को पॉइंट आउट करने वाले को हम लोग क्या कर रहे हैं, stack Pointer, जो 16 बिट स्पेशल पर्पस रजिस्टर है, है ना, जो हमारा जो है यूजर डिफाइंड रजिस्टर है, okay, which is used to point, point out the memory. Okay, memory को पॉइंट आउट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका इस्तेमाल करते हैं, है ना। यानी कि हम लोग बोल सकते हैं it is use to control the address of the stack. Of course stack में हम लोग एड्रेस क्या दे रहे हैं वो कौन डिसाइड करेगा, stack Pointer. यहाँ पे 8001 होगा कि 2001 होगा या 5001 होगा, ओके, वो हम दिखाएंगे जब हम लोग इंस्ट्रक्शन करेंगे, मेमोरी प्रोग्राम करेंगे, टाइमिंग डायग्राम बनाएंगे तो सारा चीज़ दिखाएंगे, don't worry. तो ये हुआ stack Pointer का कहानी जो आपको नोट्स में लिखने के लिए आएगा, है ना। नाउ सी, हम लोग नेक्स्ट जो भी बात करेंगे that is the program counter. हाँ, एक चीज़ और, stack Pointer जो हमारा जो पॉइंट आउट कर रहा है स्टैक को, वो कौन से स्टैक को पॉइंट आउट करेगा, ओके। तो ये क्या करता है, it indicates, okay, it holds the address of top element present in stack.
ओके, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं स्टैक में जो सेव किया हुआ टॉप एलिमेंट है उसी एड्रेस को हमेशा ये पॉइंट आउट करना कि इसको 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 नहीं, हमेशा टॉप एलिमेंट को, क्योंकि यही हमारा पहले निकलेगा और यही जाके इंस्ट्रक्शन में परफॉर्म करेगा, है ना। तो ये ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं program Counter. तो program Counter जिसको हम लोग PC से डिनोट कर रहे हैं, ओके, PC program Counter. तो ऑफकोर्स ये भी हम लोग जो पढ़ रहे हैं स्पेशल पर्पस रजिस्टर के अंतर्गत पढ़ रहे हैं, है ना। तो ये भी हमारा क्या होगा, स्पेशल पर्पस रजिस्टर होगा, लेकिन 16 बिट स्पेशल पर्पस रजिस्टर होगा। ये भी हमारा क्या होगा, यूजर डिफाइंड रजिस्टर होगा, है ना। यानी कि ये हमारा क्या हो गया, यूजर डिफाइंड रजिस्टर हुआ और ये स्पेशल पर्पस रजिस्टर हुआ। तो अभी तक हम लोग स्पेशल पर्पस का ही बात कर रहे हैं, है ना। नाउ ये है क्या, program Counter. program Counter यानी कि प्रोग्राम काउंट करने वाला। तो प्रोग्राम नहीं, नंबर ऑफ प्रोग्राम काउंट करने वाला नहीं, प्रोग्राम के अंदर काउंट करने वाला एड्रेस को। ओके, जैसे stack Pointer में हम लोग ने एड्रेस दिया तो वो एड्रेस कौन देगा, ओके, वो एड्रेस कौन देगा, वो तो इंडिकेट कर रहा है ना stack Pointer सिर्फ स्टैक के टॉप एलिमेंट में जो एलिमेंट था, ओके, टॉप एलिमेंट में भी जो भी सेव एड्रेस है वो सिर्फ उसको इंडिकेट कौन करेगा, stack Pointer. बट एड्रेस कौन देगा, है ना। Then program Counter एक 16 बिट स्पेशल पर्पस रजिस्टर है, यूजर डिफाइंड रजिस्टर है, इसका डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन है। It is used to generate और provide the starting address of the program. यानी कि यहाँ पे जो एड्रेस जो हम लोग लास्ट इन फर्स्ट आउट कर रहे हैं कि यहाँ पे जीरो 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 स्टार्टिंग एड्रेस होगा या वन जीरो जीरो होगा या टू जीरो जीरो होगा या थ्री जीरो जीरो होगा या कुछ भी जीरो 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 एस से लेके एफ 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 एस के बीच में कोई भी address depending upon the program, उसके अकॉर्डिंग program Counter क्या देगा, स्टार्टिंग एड्रेस को। यानी कि प्रोग्राम के स्टार्टिंग एड्रेस को program Counter ही प्रोवाइड करता है। क्लियर है? फर्स्ट थिंग्स याद रखेंगे। सेकेंड थिंग्स क्या है, it is used to it is used to generate और provide the address of next instruction which is to be executed. जैसे मैंने एक सीक्वेंस बनाया कि पहले मूव है, फिर एम वी आई है, फिर ऐड है, फिर एस टी ए है, फिर एच एल टी है, सपोज। ओके, तो पहला इसका स्टार्टिंग एड्रेस क्या होगा, ये जो है program Counter ही देगा।
और नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का भी एड्रेस क्या होगा वो भी program Counter ही बताएगा, है ना। ऐसा नहीं कि आप कंटिन्यू ऐसे लिखते चल जाएंगे, ये पहला हो गया तो दूसरा हो गया वन एच, नहीं, जरूरी नहीं कि ये हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तीसरा हो गया eight zero zero two H, possible नहीं है, है ना। ये डिपेंड करता है टाइप ऑफ इंस्ट्रक्शन पे, ओके, कि इंस्ट्रक्शन कितने बाइट का है, वन बाइट का है, टू बाइट का है और थ्री बाइट का है। Then दो चीज़ पहले याद रखेंगे, it is used to provide the starting address of the program, है ना। It is used to provide the starting address of the program, starting address, and also it is used to provide or generate the address of next instruction which is be, which is being executed. यानी कि ये एग्जीक्यूट करके एड्रेस मिल गया। अब इसका एड्रेस क्या होगा इसमें, ओके, ये कौन बताएगा, program counter. Clear. Now third function जो है, it is, it will provide the sequence of program. Okay, program के अंदर जो सीक्वेंस बना हुआ है इसको भी कौन प्रोवाइड करेगा, program Counter. यानी कि हम लोग बोल सकते हैं it is use to control the address, sorry, it is use to control the sequence of execution, execution of instruction. यानी कि जो भी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रहा है, ओके, उस इंस्ट्रक्शन के एग्जीक्यूट करने का सीक्वेंस कौन बताएगा, program Counter. तो स्टार्टिंग एड्रेस भी दिया, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो एग्जीक्यूट होने वाला उसका भी एड्रेस यही दिया, उसके बाद इसके सीक्वेंस को भी कौन बना रहा है, program counter. Then that is the major part of the microprocessor. Microprocessor में जो है, जो program Counter है वो बहुत बड़ा पार्ट प्ले कर रहा है, है ना। Now Microprocessor क्या है, microprocessor increments the contents, contents of program counter. जैसे program Counter का कंटेंट्स हो गया पहला स्टार्टिंग एड्रेस 8000H, इसी 800H को ये क्या करेगा, Microprocessor उसके कंटेंट को इंक्रीमेंट करेगा, यानी कि ये इंडिकेट करेगा address of next instruction which is being executed. ये हो गया भाई, है ना। इस program Counter का यह एड्रेस दिया तो program Counter का कंटेंट हो गया। अब नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन में ये कितना इंक्रीमेंट होके आएगा, वन इंक्रीमेंट होगा या टू होगा या थ्री होगा, ओके, वो डिपेंड करेगा कि नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन ये हमारा जो है कौन से इंस्ट्रक्शन को हम लोग एग्जीक्यूट करवा रहे हैं। कहने का सेंस क्या है, आगे हम लोग इंस्ट्रक्शन का टाइप पढ़ेंगे, ओके, उसके अकॉर्डिंग हम लोग बात करेंगे, don't worry. If the instruction is one byte, okay, अगर इंस्ट्रक्शन हमारा वन बाइट है then program counter is incremented by one, okay, यानी कि अगर ये वन बाइट, अभी हम लोग नहीं जानते कितने बाइट का, अगर ये वन बाइट है तो नेक्स्ट एड्रेस होगा 8001। अगर ये टू है इफ अब मान लेते इसका एट जीरो जीरो वन हो गया, अगर जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन, ये इंस्ट्रक्शन जो रन कर रहा है वो टू बाइट इंस्ट्रक्शन है, इन that case जो है इसका जो है टू से इंक्रीमेंट हो जाएगा, यानी कि eight zero zero three H होगा। तो एट जीरो जीरो टू पे क्या होगा वो भी हम लोग देखेंगे, don't worry, but अभी हम लोग यही देख रहे हैं। अब मान लेते हैं इसका ये जो है ओके, यहाँ एस टी है सपोज, अगर ये थ्री बाइट इंस्ट्रक्शन है तो ये तीन इंक्रीमेंट होगा eight zero zero six H, इस तरह से। ओके, और उसी तरह से हम लोग program Counter पे बात करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग ये बताता है program Counter कि नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का एड्रेस क्या होगा, वो डिपेंड करेगा कि Microprocessor उसको कितना इंक्रीमेंट करेगा। ओके, वो भी डिपेंड करेगा कि उस एड्रेस पे कौन सा इंस्ट्रक्शन है। Don't worry, हम लोग नेक्स्ट में देखेंगे इंस्ट्रक्शन में इस चीज़ को, है ना। Now next हम लोग देखेंगे increment decrement latch, just see. अब हमारे पास ब्लॉक डायग्राम में बच गया इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट Latch और Buffer. तो छोटा छोटा चीज़ है, देखेंगे हम लोग। इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट Latch ये भी हमारा sixteen bit special purpose register है। साथ साथ इसको जब हम लोग यूज़ करते हैं, it is use to okay increment और डिक्रीमेंट the Latch और एड्रेस। ओके, यानी कि ये सिक्सटीन बिट रजिस्टर है और रजिस्टर के कंटेंट को, एड्रेस को बढ़ाने के लिए या तो घटाने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। बस जो देखेंगे डिटेल में इसका, बस यहाँ पे शॉर्ट में इतना ही पढ़ना है। नेक्स्ट हमारा क्या है, Buffer. ओके, Buffer. Buffer क्या है, एक तरह का लॉजिक सर्किट है। सबसे पहले ये क्या करता है, सिग्नल को एम्पलीफाई करता है। ऑफकोर्स आप यूट्यूब चलाते हैं तो बफरिंग करता है। बफरिंग करने का मतलब क्या है कि वो क्या कर रहा है, सिग्नल को एम्पलीफाई कर रहा है ना, वही Buffer हुआ, it amplify the signal. इसमें क्या है, एक इनपुट एक आउटपुट होता है, याद रखेंगे। ओके, ये इनपुट हो गया और ये आउटपुट हो गया, एक इनपुट एक आउटपुट। तो लॉजिक लेवल Buffer का क्या है, ये not gate के जैसा नहीं है। अगर ये वन पे है तो ये भी वन पे होगा, ये जीरो पे है तो ये भी जीरो पे होगा, यानी कि सेम लॉजिक लेवल होगा, याद रखेंगे इस चीज़ को भी, है ना। It is use to increase the driving capacity of any logic circuit. Driving यानी कि उसको ड्राइवर भी कहते हैं। ड्राइविंग कैपेसिटी यानी कि उसको क्या करता है, जैसे सिग्नल हमारा नहीं आ रहा तो सिग्नल का स्ट्रेंथ को बढ़ाता है। ओके, वही हम लोग बफरिंग करते हैं। ओके, इसका सिंबल आपका दिया हुआ है, ये टू स्टेट Buffer है। ओके, और ये हमारा जो इसी में हमारा अगर इस तरह से बना हुआ है, है ना, तो ये थ्री स्टेट Buffer हो गया। ओके, ये इस तरह से आप दिखा सकते हैं, ये थ्री स्टेट Buffer हो गया, सिंपल, बस यही है आपका Buffer, है ना। तो Buffer के बारे में बस याद रखेंगे, ड्राइविंग कैपेसिटी को बढ़ाता है। ओके, तो इसलिए हम इसको ड्राइवर भी कहते हैं। ओके, ड्राइवर। और जो हम लोग सिग्नल Buffer, जैसे इंटरनेट स्लो होता है तो वो क्या करता है, बफरिंग करता है। बफरिंग कर हम लोग नाच रहे हैं, हम लोग सोचे वो इंटरनेट स्लो है, तो उस समय क्या करता है, Buffer सिग्नल के स्ट्रेंथ को बढ़ाता है। ओके, बढ़ाकर वो क्या करता है, देने का आपको इन्फॉर्मेशन देने का कोशिश करता है। Okay, that is called buffer. तो इस तरह से हम लोग पूरा जो है स्टडी कर लिए, है ना, ब्लॉक डायग्राम को। नेक्स्ट में जो हम लोग टॉपिक करेंगे अब instruction, that is very important, है ना। ये two state three state buffer देख लीजिए, टू स्टेट है, ये थ्री स्टेट है। टू स्टेट यानी कि एक इनपुट एक आउटपुट, यहाँ पे इनपुट, यहाँ पे एक तीसरा स्टेट भी होता है, एक दो तीन स्टेट बस। ओके, तो नेक्स्ट में हम लोग बात करेंगे इंस्ट्रक्शन, जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। ओके, बेसिक से आप पढ़ते रहेंगे, अच्छे से देखेंगे, ओके, तभी आप प्रोग्रामिंग समझेंगे, टाइमिंग डायग्राम समझेंगे, बेसिक है। ओके, सारा चीज़ आप समझेंगे एक एक करके। Okay, thank you.